गुड मॉर्निंग, नमस्कार दोस्तों। इस video में हम जितने प्रश्न देखेंगे पूरे के पूरे डिटेल में और एक्स्ट्रा फैक्ट के साथ में। अगर आपको इस video का PDF चाहिए तो हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिए, जिसका लिंक इस video के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप वहां से आसानी से डाउनलोड कर पाएंगे। तो चलिए ज़्यादा समय ना लेते हुए चालू करते हैं आज की video का पहला प्रश्न। World Elephant Day is observed on which of the following days, यानी कि विश्व हाथी दिवस निम्न में से किस दिन मनाया जाता है? तो इसको हर साल ऑप्शन नंबर सी यानी कि 12 अगस्त को मनाया जाता है। क्यों? क्योंकि दुनिया के जितने हाथी उनको बचाने के लिए और उन, उनको बचाने के प्रति लोगों के बीच में जागरूकता पैदा करने के लिए इसको हर साल 12 अगस्त को मनाया जाता है दोस्तों। अब देखिए इसके अलावा सबसे ज़्यादा दुर्दशा कहाँ के हाथियों की है? तो अफ्रीका और एशियाई हाथियों की है। और अब की बार ये भी लक्ष्य रखा गया कि इन दो जगहों के हाथियों को खास करके बचाया जाएगा दोस्तों, ठीक है। अब देखिए विश्व हाथी दिवस मनाने के लिए सबसे पहली बार परिकल्पना की थी एक कनाडाई फिल्म निर्माता जिनका नाम है पेट्रिसिया सिम्स और माइकल क्लार्क। उन्होंने थाईलैंड में इसकी परिकल्पना की थी विश्व एलिफेंट डे मनाने के लिए दोस्तों, ठीक है। और आपको पता होगा कि 11 अगस्त 2020 को भारत सरकार ने जब मानव और हाथी का टकराव हो तो उसमें हाथी का नुकसान ना पहुंचे, इसके लिए एक पोर्टल लॉन्च किया गया। इस पोर्टल का नाम है सुरक्षा। क्या उस पोर्टल का नाम है? सुरक्षा, जिसके बारे में मैंने डिटेल में आपको कल की video में बताया था, इसीलिए दोस्तों आपको जानना होगा तो वो अवश्य देख लीजिएगा। ओके दोस्तों, अब देखिए एक और दिवस मनाया जाता है 12 अगस्त को। कौन सा दिवस है दोस्तों? तो वो है इंटरनेशनल यूथ डे, यानी कि अंतर्राष्ट्रीय युवा दिवस मनाया जाता है 12 अगस्त को, और जिसको सबसे पहली बार उन्नीस सौ निन्यानवे में मनाया गया था संयुक्त राष्ट्र महासभा की तरफ से। अब देखिए दोस्तों, आपको याद करना होगा जो पेपर में पूछा जाएगा सीधे सीधे कि इंटरनेशनल यूथ डे 2020 का विषय क्या है। तो दोस्तों विषय है youth engagement for global action. क्या? Youth engagement for global action आपकी बार का इसका विषय है, आपको याद करना होगा। ओके दोस्तों, और आपको अच्छा लग रहा हो तो दोस्तों अभी video को लाइक कीजिएगा, और अगर अच्छा ना लगे, पसंद ना आए तो डिसलाइक कीजिएगा। ओके दोस्तों, और अगर आपने इस video को अभी तक नहीं शेयर किया दोस्तों शेयर कर दीजिए। और ICAR data recovery centre Krishi Megh has been started, यानी कि आईसीएआर का डेटा रिकवरी सेंटर कृषि मेघ को कहाँ शुरू किया गया है? तो इसको शुरू किया गया है ऑप्शन नंबर सी यानी कि हैदराबाद में इसको शुरू किया गया। अब देखिए दोस्तों ये है क्या, जो आईसीएआर है इसका मतलब होता है भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद। अब देखिए इस कृषि मेघ नाम के दोस्तों जो डेटा रिकवरी सेंटर इसको लॉन्च क्यों किया गया, तो जो भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद का दोस्तों कीमती आंकड़ा है, डेटा है, उसको बचा कर रखने के लिए, उसको सहेजने के लिए इस डेटा सेंटर को लॉन्च किया गया। अब देखिए दोस्तों जो आईसीएआर है इसका मुख्य डेटा सेंटर कौन सा है दोस्तों, इसका मुख्य डेटा सेंटर कहां पर है? तो वह है भारत की राजधानी न्यू दिल्ली में दोस्तों, ठीक है। अब देखिए जब इसकी स्थापना की गई तो इसको पैसे कौन देगा दोस्तों? इसको पैसे देगा भारत सरकार और वर्ल्ड बैंक, दोनों इसको संयुक्त रूप से पैसे देंगे और उनके पैसे के ऊपर ये डेटा रिकवरी सेंटर यानी कि कृषि मेघ काम करेगा दोस्तों, ठीक है। अब देखिए इसको लॉन्च कहाँ किया गया? हैदराबाद में। तो हैदराबाद राजधानी कहाँ है? तो ये राजधानी है तेलंगाना की। इसके चीफ मिनिस्टर है के चंद्रशेखर राव, गवर्नर है तमिलसाई साउंडराजन तथा इसके पार्लियामेंट में सीटें हैं राज्यसभा की सात और लोकसभा की सतारह। दो जून 2014 को इस राज्य का गठन हुआ था दोस्तों और ये सबसे नया राज्य है, आपको पता होगा, आपको याद होगा। अब देखिए इसका राजकीय फल क्या है? आम। जानवर है चित्तीदार प्रिय, पक्षी भारतीय रोलर, फूल सेना अर्किलाटा, पेड़ प्रोसिपिस सिनेरिया और खेल है कबड्डी। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं तीन नंबर के लिए। Launched India's first pocket Android POS device, यानी कि भारत का पहला पॉकेट एंड्रॉइड पोस्ट डिवाइस किसने लॉन्च किया? तो इसको लॉन्च किया गया ऑप्शन नंबर बी यानी कि पेटीएम के तरफ से। अब देखिए है क्या, तो ये एक दोस्तों भारत में कॉन्टैक्टलेस ऑर्डरिंग और भुगतान के लिए भारत का पहला पॉकेट एंड्रॉइड पोस्ट डिवाइस है। पोस्ट से मतलब होता है पॉइंट ऑफ सेल। दोस्तों ये ऐसी डिवाइस है आपने कहाँ देखी होगी दोस्तों? अगर आप बस में जाते होंगे सरकारी बसों में तो जो कंडक्टर होता है वो पोस्ट डिवाइस से टिकट काटता है। और दोस्तों अगर आप मॉल में जाते हो तो वहाँ पर भी आमतौर पर इस समय पोस्ट डिवाइसों के माध्यम से पेमेंट लिया जा रहा है। अब देखिए पेटीएम ने इस डिवाइस का नाम क्या रखा है, तो इसका नाम रखा गया दोस्तों Paytm all in one portable Android smart POS device, इसका नाम रखा गया है। अब देखिए दोस्तों अगर इसके माध्यम से हम चाहें कि जीएसटी वाला बिल ले सकते हैं तो वो भी दोस्तों ले सकते हैं और इसके माध्यम से हम कैसे भुगतान कर सकते हैं ऑनलाइन दोस्तों, ठीक है। अगर इसको लेना हो दोस्तों हम कैसे लेंगे, तो चार सौ निन्यानवे रुपये एक महीने का किराया देंगे पेटीएम को और इसको एक महीने के लिए हम उपयोग कर सकते हैं बहुत आसान तरीके से दोस्तों। अब देखिए जितने भी आमतौर पर पोस्ट डिवाइस उपयोग की जा रहे हैं भारत में, उसमें सबसे अच्छा ये पोस्ट डिवाइस है और पूरा का पूरा दोस्तों ये मोबाइल की तरह देखने में है और उपयोग करने में भी है और इसको हम पॉकेट में रखकर एक जगह से दूसरी जगह से बहुत आसान तरीके से जा सकते हैं। अब देखिए दोस्तों जो ये डिवाइस है ये इसका वजन कितना है, तो एक सौ तिरसठ ग्राम इसका वजन है, बारह मिलीमीटर इसकी मोटाई है तथा दोस्तों फोर पॉइंट फाइव इंच की इसमें टच स्क्रीन लगी हुई है, ठीक है। और इसका उपयोग तो कहीं भी, जैसे मैंने आपको बताया कि रेस्टोरेंट हो गया, कोई भी होटल हो गया, जहां मर्जी इसका उपयोग बहुत आसान तरीके से आप कर सकते हो दोस्तों। अब देखिए इसमें एक, एक दिन तक चलने वाली बैटरी लगाई गई है और एक इसमें इनबिल्ट कैमरा लगाया। कैमरा क्यों लगाया गया है कि अगर आपको अगर क्यूआर स्कैन दोस्तों स्कैन करके पेमेंट करना हो तो उसके माध्यम से स्कैन किया जाएगा और पेमेंट किया जाएगा बहुत आसान तरीके से। और दोस्तों इस डिवाइस में फोर जी सिम लगा हुआ है। क्यों लगा हुआ है दोस्तों? इसलिए लगा हुआ है कि ये वाईफाई और ब्लूटूथ कनेक्टिविटी से भी दोस्तों पेमेंट कर सकता है और ले सकता है बहुत आसान तरीके से दोस्तों, ठीक है। और इसमें यह भी सुविधा है कि अगर आपको कोई बिल करना हो तो बिल भी कर सकते हैं, भुगतान भी कर सकते हैं और अपने बिल को दोस्तों क्लाउड पर भी सेव करके रखा जा सकता है और कभी भी देखा जा सकता है इस डिवाइस के माध्यम से दोस्तों, ठीक है। आपने इसके बारे में देखा और मुझे विश्वास है कि आपको अच्छी तरह समझ आया होगा। आप देखिए दोस्तों पे, पेटीएम ने कुछ दिन पहले एक device app app which state started the chief minister Kisan Sahay Yojana, यानी कि मुख्यमंत्री किसान सहाय योजना किस राज्य ने शुरू किया था? इसको शुरू किया गया ऑप्शन नंबर डी यानी गुजरात राज्य ने। अब देखिए योजना है क्या, तो इस योजना के माध्यम से अगर किसानों का फसल खराब हो जाता है दोस्तों तो उनको मुआवजा देने की योजना है। अब देखिए उनकी फसल खराब कैसे होनी चाहिए, तो सूखे के कारण, अधिक बारिश के कारण और बेमौसम बारिश के कारण अगर किसानों की फसल खराब हो जाती है कौन सी, तो खरीफ वाली फसल, तो उनको सरकार की तरफ से मुआवजा दिया जाएगा दोस्तों। अब देखिए अगर जिन भी किसानों ने पहले से खरीफ की फसल के लिए दोस्तों प्रीमियम करवा लिया होगा तो उनका जो प्रीमियम है उस सरकार की तरफ से लौटा दिया जाएगा। क्यों लौटा दिया जाएगा? इसीलिए क्योंकि जो अब की बार का प्रीमियम है वो बिल्कुल बिल्कुल फ्री रखा गया, यानी कि जो भी किसान होंगे गुजरात राज्य के उनकी सारी फसलों का बीमा सरकार फ्री में अपनी तरफ से कर देगी दोस्तों। अब देखिए एक केंद्र सरकार की योजना है प्रधानमंत्री आवास बीमा योजना, और इस योजना के अंतर्गत दोस्तों और उस योजना के जगह पर कौन सी योजना, मुख्यमंत्री किसान सहाय योजना को लॉन्च किया गया है दोस्तों, ठीक, किसकी तरफ से, तो गुजरात राज्य की तरफ से। अब हम जानेंगे गुजरात के बारे में। जो गुजरात है उसकी राजधानी है गांधीनगर, चीफ मिनिस्टर विजय रूपानी, गवर्नर आचार्य देवव्रत और पर्यावरण में सीटें राज्यसभा की 11 और लोकसभा की 26। राज्य बना था 1 मई 1960 को। इसका राजकीय पशु है एशियाई शेर, पक्षी ग्रेटर फ्लेमिंगो, फूल गेंदा, फल आम और वृक्ष कौन सा है दोस्तों, बरगद का वृक्ष इसका राक्षी पेड़ है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं 5 नंबर के लिए। How many tribal freedom fighter museum is being developed by ministry of tribal affairs, यानी कि जनजातीय कार्य मंत्रालय कितने जनजातीय स्वतंत्रता सेनानी संग्रहालय विकसित कर रहा है, तो विकसित कर रहा है ऑप्शन नंबर डी यानी कि 9। अब देखिए इसकी घोषणा की गई 11 अगस्त 2020 को जनजातीय मामलों के मंत्रालय के द्वारा इसकी घोषणा की गई थी। अब देखिए सबसे पहले बार किसने चर्चा की थी कि भारत में 9 जनजातीय स्वतंत्रता सेनानी संग्रहालय का निर्माण किया जाएगा। दोस्तों भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 15 अगस्त 2016 को स्वतंत्रता दिवस के उपलक्ष्य में उसके भाषण में दोस्तों इसकी चर्चा की थी। अब देखिए जो म्यूजियम है ये बनाया कहाँ जाएगा, तो जिन भी राज्यों में जो आदिवासी रहते थे और वहाँ से ब्रिटिश शासन के खिलाफ लड़ने का काम करते थे दोस्तों, उन राज्यों में इसका निर्माण किया जा रहा है, ठीक है। अब देखिए इन जब संग्रहालय बना दिया जाएगा तो इससे फायदा होगा जो आने वाली पीढ़ी होगी वो अपने आदिवासी स्वतंत्रता सेनानी के बारे में जानेंगे कि जो हमारे देश की आज़ादी में उनका कितना योगदान रहा है दोस्तों। अब देखिए नौ म्यूजियम बनाए जा रहे हैं, इसमें से दो म्यूजियम बनकर तैयार हो गए हैं और दोस्तों जो सात म्यूजियम है वो अभी काम चल रहा है उनको बनाने के ऊपर में। अब देखिए सबसे इंपॉर्टेंट ये है कि जो म्यूजियम है कहाँ कहाँ बनाए जा रहे हैं दोस्तों। जो सबसे बड़ा म्यूजियम है वो बनाया जा रहा है गुजरात में। गुजरात कहाँ पर? तो राजपीपला में दोस्तों बनाया जा रहा है। और दोस्तों जितने भी नौ संग्रहालय इसमें सबसे बड़ा यही संग्रहालय है, ठीक है। अब देखिए दोस्तों अगला कौन सा है? झारखंड के रांची में, फिर आंध्र प्रदेश के लांबा सिंगी में, छत्तीसगढ़ के रायपुर में, केरल के कोझिकोड में, मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा में, तेलंगाना के हैदराबाद में, मणिपुर के सेनापति में और दोस्तों मिजोरम के केलसी में इन म्यूजियम को बनाया जा रहा है। इन नौ म्यूजियम का निर्माण किया जा रहा है, जिसमें से दो म्यूजियम बन गए हैं, आपको पता होगा, आपको याद हो गया होगा दोस्तों, ठीक है। अब हम देखेंगे इसके बारे में, तो अगले प्रश्न छह नंबर के बारे में। संयुक्त हिंदू पारिवारिक संपत्ति में बेटियों को समान अधिकार को किस अधिनियम में संशोधन करके लागू किया गया है? तो लागू किया गया ऑप्शन नंबर ए यानी कि हिंदू उत्तराधिकार अधिनियम उन्नीस सौ छप्पन में संशोधन करके लागू किया गया। अब देखिए फैसला सुना है किसने? तो सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस अरुण मिश्रा की अध्यक्षता वाली तीन जजों की बेंच ने यह फैसला सुना। अब देखिए फैसला में कहा गया है कि जो पिता की संपत्ति है उसमें जितना बेटों का अधिकार है उतना ही बराबर का बेटियों का भी अधिकार है, चाहे संपत्ति दोस्तों किसी भी प्रकार का क्यों ना हो। और दोस्तों इसमें यह भी कहा गया है कि जो संपत्ति चल हो चाहे अचल हो उसमें भी बेटियों का बराबर का अधिकार होने वाला। दोस्तों आप क्या समझ रहे हैं चल संपत्ति से? दोस्तों वैसी संपत्ति जिनको हम एक जगह से दूसरे जगह पर लेकर जा सकते हैं उसको चल संपत्ति कहते हैं, और वैसी संपत्ति जिसको हम एक जगह से दूसरे जगह पर नहीं लेकर जा सकते हैं उसको अचल संपत्ति कहते हैं। दोस्तों आपको याद करना होगा, मुझे समझ आता है कि आपको याद हो गया होगा। ओके, अब हम देखेंगे अगला प्रश्न सात नंबर के लिए। और उससे पहले दोस्तों जो भी दोस्त इस चैनल पर नए हो और जिन्होंने इस चैनल को सब्सक्राइब ना किया तो सब्सक्राइब कर लें, Video को लाइक कर दे और इस Video को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाने के लिए शेयर कर दो। दोस्तों Video रोकिए और अभी शेयर कीजिए तो दोबारा आइए। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Manish Prabhat, Joint Secretary, Ministry of External Affairs, has been appointment as the next ambassador of India to which country? यानी कि विदेश मंत्रालय के संयुक्त सचिव मनीष प्रभात को किस देश में भारत के अगले राजदूत के रूप में नियुक्त किया गया? तो नियुक्त किए गए हैं ऑप्शन नंबर ए यानी कि उज्बेकिस्तान में जो मनीष प्रभात हैं भारत की तरफ से अगले राजदूत नियुक्त किए गए हैं। दोस्तों अब देखिए स्थान किसका लेंगे, तो ये स्थान लेंगे संतोष झा का। जो संतोष झा है उनको उज्बेकिस्तान में राजदूत के रूप में 13 मार्च 2019 को नियुक्त किया गया था। नियुक्त किया किसने था? तो विदेश मंत्रालय ने इसको नियुक्त किया था। दोस्तों अब हम जानेंगे किसके बारे में, तो उज्बेकिस्तान के बारे में, जो परीक्षा दृष्टिकोण से बहुत ही इंपॉर्टेंट है। दोस्तों जो उज्बेकिस्तान, इसकी राजधानी कहाँ है? ताशकंद। प्रधानमंत्री हैं अब्दुल्ला अरिपोव, राष्ट्रपति हैं शवकत मिर्जियोयेव और मुद्रा चलती है उज्बेक सोम नाम की वहाँ पर मुद्रा चलती है दोस्तों, ठीक है। जो आपको ये इमेज में देखा दोस्तों ग्रीन कलर का, यही है क्या? तो ये है दोस्तों Tajikistan. Name the person who become the new prime minister of Peru, यानी कि उस व्यक्ति का नाम बताइए जो पेरू का नया प्रधानमंत्री बन गया है। तो प्रधानमंत्री बन गए ऑप्शन नंबर बी, यानी कि वाल्टर रोजर माटोस रूइस पेरू के नए प्रधानमंत्री बन गए हैं। दोस्तों ये पेरू के पूर्व में रक्षा मंत्री भी रह चुके हैं। अब देखिए उनकी जो नियुक्ति हुई है उसकी पुष्टि किसने की है, उसकी घोषणा की है पेरू के राष्ट्रपति मार्टिन विस्कारा ने दोस्तों इनकी घोषणा की है। अब देखिए दोस्तों जो ये वाल्टर रोज माटोस रूइज हैं ये स्थान किसका लेंगे, तो स्थान लेंगे एल्वारो केटरियानो बोलिडो का स्थान लेंगे। और दोस्तों जिनका जो शपथ ग्रहण समारोह हुआ था वो पेरू की राजधानी लीमा में हुआ था और लीमा के दोस्तों गवर्नमेंट पैलेस में इन्होंने अपना शपथ ग्रहण समारोह किया था दोस्तों। अब देखिए दोस्तों जो पेरू में मुद्रा कौन चलती है, पेरू में मुद्रा चलती है पेरू सोल। कौन सी? तो पेरू सोल नाम की वहां पर मुद्रा चलती है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन नौ नंबर के लिए, Name the person who has won the six term as president of Belarus, यानी कि उस व्यक्ति का नाम बताइए जिसने बेलारूस के राष्ट्रपति के रूप में छठा कार्यकाल जीता है। दोस्तों जीता है ऑप्शन नंबर डी, यानी कि अलेक्जेंडर लुकाशेंको छठी बार बेलारूस के राष्ट्रपति बन गए हैं दोस्तों। ठीक है, अब देखिए जब राष्ट्रपति का चुनाव हुआ था दोस्तों इनको पूरे वोट का 80.23% वोट पड़ा और इनके विपक्ष में दोस्तों जो खड़े थे उनका नाम है एक पूर्व के अंग्रेजी शिक्षक है स्वेतलाना तचनेकासावा, उनको 9.9% वोट पड़े दोस्तों। और आपको समझ आ रहा होगा कि कितना इनका वर्चस्व है बेलारूस में, किसका, तो अलेक्जेंडर लुकाशेंको का, क्योंकि इनके 18.23 इनके पक्ष में वोट पड़ा था दोस्तों। अब देखिए जो बेलारूस की राजधानी कहाँ है, तो इसकी राजधानी है मिन्स्क और उसकी मुद्रा चलती है बेलारूसी रूबल, वहां की मुद्रा चलती है दोस्तों। अब हम देखेंगे आज का लास्ट प्रश्न और 10 नंबर के लिए प्रश्न। Name the Red Bull racer who won the recently held seventeenth anniversary Grand Prix, यानी कि रेड बुल रेसर का नाम बताइए जिसने हाल ही में आयोजित सत्तरवीं एनिवर्सरी ग्रैंड प्रिक्स जीती है। तो इसको जीता गया है ऑप्शन नंबर डी, यानी कि मैक्स वेरस्टैपेन की तरफ से रेड बुल जो प्रतियोगिता थी सत्तरवीं उसको जीतने का काम किया। आप देखिए दोस्तों दो नंबर पर रहे कौन, तो दो नंबर पर रहे मर्सिडीज गाड़ी के दोस्तों रेसर हैं लुइस हैमिल्टन, वो दो नंबर पर रहे। और तीन नंबर पर रहे हैं वाल्टेरी बोटास, वो भी मर्सिडीज गाड़ी के दोस्तों ड्राइवर थे। ठीक है, अब देखिए दोस्तों इन्होंने 2012 के बाद ऐसी पहली बार हुआ है कि इस रेड बुल प्रतियोगिता को जीतने का काम किया है दोस्तों। ठीक है, पहली बार जीता है। ओके, अब हम देखेंगे जो हमने कल के वीडियो में प्रश्न पूछा था दोस्तों। हमने पूछा था क्या कि इंस्टाग्राम के सबसे ज़्यादा कमाई करने वाले सेलिब्रिटी कौन से बन गए दोस्तों, ये कौन बन गए, तो ऑप्शन नंबर से इनकी ड्रेवन जॉनसन यानी कि द रॉक इंस्टाग्राम में सबसे ज़्यादा कमाई करने वाले सेलिब्रिटी बन गए। अब देखिए इसका सही जवाब किसने दिया, तो इसका सही जवाब दिया है कुणाल कुमार सिंह, पूजा पाठक, शक्ति कुशवाहा, भोला शंकर, प्रियंका मोदी, छोटू आर्यन और अमन कुमार। इन सब दोस्तों ने इस प्रश्न का सही जवाब दिया है दोस्तों। अब हम देखेंगे आज का प्रश्न, और आज के प्रश्न के बारे में आपको जितना भी पता हो सारा सारा कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा। अगर आपको video अच्छी लगी हो दोस्तों video को लाइक कीजिएगा, अच्छी ना लगी हो तो डिसलाइक कीजिएगा। और जो भी दोस्तों इस चैनल पर अभी नए हो, जिसने भी सब्सक्राइब ना किया हो, सब्सक्राइब अवश्य कर लीजिएगा दोस्तों, ठीक है। और इसी तरह आप मन लगाकर पढ़ते रहिए। और दोस्तों क्या हम बदलाव करें वो आप अवश्य बताइएगा। और अपनों और अपने का ख्याल रखिए। नमस्कार, धन्यवाद।